जैसे अभी बात चल नहीं थी आपने पूछा था सर्थियरी में हमें इसका डिस्क्रिप्शन में क्या लिखना है तो यह कंफर्मेशन जो बालकें जो है वह एक टॉपिक है इसके अंदर पार्ट आपको कुछ लिखना पड़ेगा तो उसके लिए मैं आपको पीडिये बेस दूँगा अभी मैं आपको पूरा समझा देता हूं पर आपको पूछते हैं डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्टिव क्रेफ्शन अगर आपको पूछते हैं तो क्या लिखना है वह आपको मैं पीडिये बेस दूँगा ठीक है तो अभ से कंटेंज सिंगल बॉंड सबसे पहली बात यह बहुत के पास क्या होता है सिंगल बॉंड होता है और जैसे यहां पर यह है सिंगल बॉंड और सिंगल बॉंड के असपास इसको हम क्या कहते हैं सीगमा बॉंड भी कहते हैं अलंको वेकिन स्थैने सोट को कि टैक व्रिके टोड़ो लेक्टरबिश desta ट्रिस्रिबुश्ट एक्टरन ट्रिबुश्ट वस्टबुश्ट परВыल्ग्रो श्वर्ड़ो पिर आth दो सेक्मा है अलक्र डिट्रिबिशन around the internuclear axis around the internuclear axis मैं इसलिए आपको स्लोव बोल रहा हूं का आप चाहो तो मेरे साथ लिख सकते हो around internuclear axis of C single bond C ठीक है एंड अगर इसका मतलब यह हो रहा है कि यह जो सी सिंगल बॉंड सी है इसको हम कि रोटेशन कर सकते किसी भी डाइरेक्शन जैसे आपने एक पैन पकड़ लिया मैं आपको बता देता हूं देखो यहां पर अगर आपने एक पैन से इन दोनों कार्बन को अगर आपने जॉइन कर लिया दो दो समयलों यहां पर दो बॉल ले लिया हमने रबर के ठीक है उसके बीच में एक स्टिक डाल दी हमने तो उस रबर के बॉल को किसी भी तरह घुमा सकते हैं आप इस तरह भी रोटे distribution इसके अरांन वो कोई उसके अंदर कोई डिस्टरबंस नहीं आए ठीके तो तो यहां पर लिखते हैं कि विच that means this electron distribution which do not disturb which do not disturb due to the rotation डियू टुदा रोटेशन अबाउट इट्स एक्सिस यह उसकी एक्सिस के आसपास अगर हम रोटेशन करेंगे तो वो चेंज होने वाला नहीं है ठीक है तो तो देखो जैसे मैं आपको बता देता हूं यहां पर जारा देख लो देखो इस तरह अगर यहां पर यहां पर यहां पर कार्बन है और एक कार्बन यहां पर है ठीक है अगर यह दोनों कार्बन है यहां पर तो इसको मैं इस तरह घुमाऊंगा या फिर इस तरह घुमाऊंगा कोई चेंज नहीं होने वाला यानि यह जो बॉंड है उसके आसपास का electron configuration, electron density जो है, electron distribution उसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला अगर मैं इस तरह घुमाऊंगा उसको यह मेरे जो दो हाथ है वो दो कार्बन देख रहा है ठीक है तो मैं इसको किसी भी तरह में चेंज कर सकता हूं और ऐसे गुमाने के बाद हमें जो अलग-अलग टाइप के जो structures मिलेंगे उसको हम कहते है confirmations जैसे मैंने एक ऐसे गुमाया एक इसको गैसे गुमाया तो यह अलग structure हो गया that is called confirmation फिर मैं इसको और 60-degree गुमाऊंगा और इसको 60-degree गुमाऊंगा एक और structure मिलिया तो इस is called confirmations ठीक है और जिस तरह नाम होता है isomers उसी तरह यहां पर भी एक नाम होता है confirmers isomers होता है उसी तरह नाम होता है confirmers तो इससे क्या होगा हमें अलग-अलग we will get so we will get different special arrangement यहां पर देखले ना spelling उसका s-p-a-t-i-a-l special arrangement ठीक है इसका special arrangement जो ता है so we will get different special arrangement and are called they are called they are called what confirmations confirmations या फिर उसका दूसरा नाम भी है क्या confirmers confirmers और एक नाम है उसका करने से मिलता है तो उसका नाम है रोटामर्स ठीक है और एक और नाम है confirmational आईसोमर्स यह सब एक एक नाम है एक ही चीज़ के नाम है क्या कह सकते हैं confirmations confirmers रोटामर्स एंड कनफॉर्मेशनल आईसोमर्स यह चार नाम है क्यों कि ठीक है कि दिख लिए इतना कि अगे तो आगे देखते हैं उसमें देखो आपको यानि यह फिर से मैं समझा दो कि सपोज यह सी सिंगल बॉंड सी अलकें है उसके आसपास भी बॉंड होंगे लिए ठीक है अगर इसको हम रोटेट करेंगे इस बॉंड के आसपास हम इस कार्बन को रोटेट करेंगे तो यह आपके ग्रिम कालर के जो हाईड्रोजन के बॉंड उसके जो नेभरिंग बॉंड है वो थोड़ा सा इसके उपर यह जो कनफर्मेशन से उसके उपर थोड़ा सा स्ट्रेंड प्रोवाइड करेगा क्या प्रोवाइड करता है स्ट्रेंड प्रोवाइड करेगा ठीक है तो स्ट्रेंड का मतलब होता है कि जब भी हम इसको रोटेट करेंगे तो इतना इसली वह यानि वो smoothly rotate नहीं हो पाएगा इसको हम कहते हैं टॉर्सियोनल स्ट्रेइन है टॉर्सियोनल ऐस्ट्रेइन ठीक है फिर से मैं सम्झा देता हूं देखो एक बार तो यहां पर क्या है कि वहीड सी सिंगल बॉंड c is not completely free यह completely free नहीं है क्योंकि उसके आसपास उसके आसपास यह यह सारे जो functional group जो है वो इस carbon bond को cc single bond को freely नहीं हो मुव होने देंगे और उनके उपर one to twenty kilo joule per mole जितना interaction forces लगाएंगे repulsive forces क्योंकि रिपल्सी यहां जब भी गुमाते घूबाते अंकि बूढ़ातर आगर कि दूसरे के नजदीК आ जांगे इनफ डिस्टंस से अ Yes simple hydrogen है इपर सिंपल हाइडरोजन है इसके साथ साथ हम ने यहां पर जोइन कर लिया c h3 सब जगे अगर c h3 जोइन कर लिया है तो देखो c h3 क्यों कि c h3 जोइन करने का मठलब क्या हुआ कि इसके आसपास भी तीन हर जगे तीन हाइड्रोजन है हर जगे यहाँ पर भी 3 नाइड्रोजन होगे तो इतने यह सारे इतने बड़े-बड़े फंक्शनल ग्रूप यहां पर प्रेजन्ट है तो यह रोटेट करने में और दिक्कावत होगी और ज्यादा strain create करेगा इस टाइप की जो effect होती हो उसको हम कहते हैं steric hindrance इस टाइप की जो effect होती हो उसको कहते है क्या steric hindrance गुजनी के लिए आपको याद रखना है that is called steric hindrance steric hindrance का general milling हो सकता है crowding ठीक है that is meaning is crowding तो इसके बारे में बार-बार आता रहेगा अपनी short notes में हमारे concept में तब और ज्यादा इसके बारे में सीखेंगे के steric hindrance कैसे effect करता है bond length को bond angle को सब कुछ देखेंगे stability को ठीक है तो इसको कहते है confirmations of alkane इसको कहते है confirmations अब बहुत सारे alkane है हमारे syllabus में अजारों alkane है पर सबका हम नहीं देखेंगे हम सिर्फ यहाँ पर confirmation analysis देखेंगे औफ इथेन confirmers ऑफ इथेन के बारे में देखेंगे अब हेडिंग डालना चाहते हो तो डाल दो confirmations of ethane अच्छा आगे वाला लिखना बाकी है है हैंड रेस करो चलो जस्टमेट में रिवाइंड वापिस कर देता हूं आप लिख लो तो स्टुडेंट जब हम बात करेंगे confirmations of ethane ठीक है इथेन का सी सिंगल बॉंड सी से रोटेशन करते हुए में क्या का confirmations कैसे structure मिलते हैं उसको हम discuss करेंगे तो उसमें सबसे पहला होता है सोहर्स प्रोजेक्शन है सोहर्स प्रोजेक्शन है और इसके लिए आपको नेक्स वीडियो तक वेट करना पड़ेगा तो इसका मैं नेक्स वीडियो जब भी अप्लोड करूंगा तो बेल नोटिफिकेशन ओन कर दो तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उसको चेक कर सकते हो और हमें सपोर्ट करने के लिए जादा से जादा हमारी चैनल को शैर करो और सब्सक्राइब कर बढ़ाने के लिए ट्राए करो जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और आपके जो सजेशन आते हिसके उससे भी हमें मोटिवेशन मिलता है कहां पर क्रेक्षन करना एक आप और आपके डिमांड किया उसके लिचारशा लिए OTSA आओ और फोर धूर सब्रॉथ गूर्ट की ह